दोस्तों नमस्कार, ये देखिएगा बहुत ही खूबसूरत ये दृश्य देखने को मिल रहा है। प्रकृति और मानवीय कलाकृति का ये बेजोड़ गठबंधन है। आसमान में देख सकते हैं कि बादल छाए हुए हैं, नील गगन भी इन बादलों के बीच से नजर आ रहा है। सामने प्रताप नगर विधानसभा, प्रताप नगर विकास खंड के ये तमाम गांव इन पहाड़ियों पर नजर आ रहे हैं। तमाम जो पहाड़ नजर आ रहा है ये प्रताप नगर का क्षेत्र है। इसके ठीक नीचे देखेगा विश्व प्रसिद्ध टिहरी झील है और यहाँ पर स्क्रीन के बीचों बीच ये झील का जो एरिया अभी नज़र आ रहा है, यहाँ पे देखेगा dobra chanti pul है जो कि भारत का सबसे बड़ा सस्पेंशन ब्रिज है, झूला पुल है। और यहाँ पर ये फ्लोटिंग हट्स है जहाँ पर कि एक रेस्टोरेंट है और कुछ दिन पहले काफ़ी विवाद भी यहाँ पे हुआ था क्योंकि ये झील गंगा जल से भरी हुई झील है और इस रेस्टोरेंट के अंदर बताया जा रहा था कि नॉन वेज भी बनाया जा रहा है, वो भी यहाँ पे यात्रियों को परोसा जा रहा है। इस पे भी काफ़ी चर्चा हुई थी। यदि हम आगे की तरफ बढ़ेंगे तो बहुत ही सुंदर ये नज़ारा दिख रहा है। पहाड़ियों के ठीक ऊपर से ये रुएले बादल नज़र आ रहे हैं और नीचे देखेगा टिहरी झील और इस तरफ भी ये पहाड़ी नज़र आ रही है। एक पिरामिड की तरह उठी हुई ये पहाड़ी और इस पहाड़ी के बीचों बीच ये गांव जो नज़र आ रहा है ये ज्यूंदियासू गांव है, ये देखेगा। और बिल्कुल झील के समीप बहुत ही खूबसूरत नज़र आ रहा है। कुल मिलाकर के बयालीस वर्ग किलोमीटर में फैली हुई है टिहरी झील। सैंतीस गांव पूर्ण रूप से डूब क्षेत्र में आ गए थे टिहरी डैम के बनने से। आगे की तरफ का दृश्य देखेगा और पहाड़ी के जस्ट बगल से ये जो कुछ एरिया नज़र आ रहा है जहाँ पे कुछ बिल्डिंग्स बनी हुई हैं, ये कोटी कॉलोनी है और यहाँ पर बोटिंग का एक बहुत बड़ा सेंटर है। तो यहाँ पे जितनी भी बोटिंग होती है, जितने भी adventure होते हैं, वाटर स्पोर्ट्स के जो कार्यक्रम होते हैं, यहीं से संचालित किए जाते हैं। टिहरी झील महोत्सव का एक बहुत बड़ा कार्यक्रम आयोजित किया जाता है यहाँ पे। और आगे देखेंगे तो इस पहाड़ी के ठीक बीच में जो दो पहाड़ियाँ हैं, इनके बीच में जो झील का एरिया, यहीं पे टिहरी डैम है। और झील का ये वाला एरिया देखेगा जो आगे की तरफ नज़र आ रहा है, यहाँ से भिलंगना नदी बह कर के आती थी और ये वाला जो झील का एरिया यहाँ से भागीरथी बह कर के आती थी। और यहाँ पर स्क्रीन के ठीक बीचों बीच जो ये एरिया नज़र आ रहा है, यहाँ पे संगम होता था इन दोनों पवित्र नदियों का। और इसी संगम को गणेश प्रयाग कहा जाता था, क्योंकि प्रयाग शब्द संगम से ही बना हुआ है और संगम को ही प्रयाग कहते हैं। तो गणेश प्रयाग टिहरी का आध्यात्मिक नाम हुआ करता था। तिरहरी को ही टिहरी कहा गया और टिहरी में सुमन सागर बांध के नाम से भी टिहरी बांध को जाना जाता है। स्वामी रामतीर्थ बांध के रूप में भी इसे जाना जाता है। तो यकीनन बहुत ही शानदार ये दृश्य है और ये प्रकृति का सुंदर नज़ारा है। और डैम बनने के बाद ये मानवीय कलाकृति का भी रूप इसमें झलकता है। इस झील पर dobra chanti pul बना हुआ है, ये भी काफ़ी खूबसूरत नज़र आता है। और रात को जब इस पुल पर अनेक प्रकार की लाइटें जलती हुई नज़र आती हैं जो अपना रंग बदलती है, तो रंग बदलती हुई लाइटों के बीच जब प्रतिबिंब इस पुल का झील पर पड़ता है तो दृश्य बेहद खूबसूरत होता है। चाइनीज़ डायनेमिक लाइटें इस पे लगी हुई है और पुल का कलर भी उन लाइटों से बदलता हुआ नज़र आता है। कभी हरा नज़र आता है, कभी पिंक नज़र आता है, कभी पीला नज़र आता है, कभी लाल नज़र आता है। तो अपने आप में आकर्षण का केंद्र ये तमाम क्षेत्र है। और टिहरी गढ़वाल जनपद के अंतर्गत बहुत सारे पर्यटक टिहरी झील महोत्सव के साथ साथ अन्य समय में भी यहाँ पे पहुँचते हैं और यहाँ पर वाटर स्पोर्ट का बहुत ही आनंद प्राप्त करते हैं। बहुत ही मनोरंजन के साथ, बहुत ही उमंग के साथ यहाँ पर समय बिताते हैं और इस खूबसूरती को अपनी यादों में संजोए रखते हैं, फोटोग्राफी करते हैं, सेल्फी खींचते हैं, वीडियोस बनाते हैं। तमाम प्रकार के जो ब्लॉगर हैं, जो न्यूज़ रिपोर्टर हैं, एंकर हैं, बड़ी-बड़ी सेलिब्रिटीज़ हैं, वो टिहरी झील में आते हैं और यहाँ पर अपना बेशकीमती समय बिता करके इस बेशकीमती स्थान को अपनी यादों में बसाए रखने के लिए लगातार यहाँ आने के लिए उमंगित रहते हैं। और ये स्थान यकीनन बेहद खूबसूरत है। और ये देखिएगा, ये तमाम जो क्षेत्र है अपने आप में एक निराला क्षेत्र है। और यहाँ पर ये झील का कलर देखिएगा कितना गहरा कलर है और ऊपर से बादल हैं, बीच में पहाड़ियाँ हैं। तो इस प्रकार के दृश्यों को देखने के लिए टिहरी में आपको आना पड़ेगा। टिहरी झील के पास जब आप आएंगे तो आपको प्रकृति का ये सुंदर नज़ारा देखने को मिलेगा। यदि इस तरफ का दृश्य हम देखेंगे तो देखिएगा बहुत ही शानदार नज़र आ रहा है। और कुल मिलाकर के वो दिन दूर नहीं है जब टिहरी विश्व मानचित्र पर पर्यटन के लिए सबसे आगे रखा जाएगा और हर किसी की पहली चॉइस टिहरी होगी, जो कि अपने आप में एक बहुत ही अद्भुत पर्यटक स्थल बनने जा रहा है, क्योंकि अभी शुरुआत है और शुरुआत से ही टिहरी के प्रति जो पर्यटक हैं, जो सैलानी है, उनका झुकाव बहुत अधिक है। और जैसे जैसे यहाँ पर विकास बढ़ता चला जाएगा, यहाँ पर अनेक प्रकार की एक्टिविटीज़ शुरू होती रहेंगी। समय के साथ साथ यहाँ पे काफ़ी विकास होगा, ये क्षेत्र विकसित होगा। उसके बाद विश्व पटल पर टिहरी झील एक अलग ही रूप में नजर आएगी और हर किसी को टिहरी आने के लिए प्रेरित करेगी। हर किसी का सपना होगा एक बार टिहरी जाना, टिहरी झील को देखना, उसके आसपास जो वाटर एक्टिविटीज़ हैं, जो वाटर स्पोर्ट हैं, जो adventure हैं, उस पे बने हुए जो पुल हैं, उन्हें देखना हर किसी का सपना होगा। और ये क्षेत्र विकास करेगा, टिहरी विकास करेगी और टिहरी के साथ साथ टिहरी के लोग काफ़ी आगे बढ़ेंगे और यही हम उम्मीद करते हैं और यही हर किसी का सपना भी होना चाहिए।
देखिएगा dobra chanti pul का एक हिस्सा यहाँ से दिख रहा है। भारत का सबसे बड़ा झूला पुल है, टिहरी झील पर बना है, डोबरा में बना है। 440 मीटर लंबा है जो स्पान है इसका। ये सस्पेंशन ब्रिज पूरे विश्व में आकर्षण का केंद्र रहा है। और ये विशाल काय टिहरी झील जो 42 वर्ग किलोमीटर में फैली हुई है, इस पे कई फ्लोटिंग हाउस हैं। लगातार बोट यहाँ पे संचालित की जा रही हैं। पर्यटकों के लिए किसी जन्नत से कम नहीं है यह क्षेत्र। आसमान में आप देख सकते हैं कि गहरे बादल लगे हुए हैं, संभवतः कुछ देर में बारिश होने की संभावना है। चारों तरफ के जो हरे भरे पहाड़ हैं, परछाई होने के कारण गहरे रंग के नजर आ रहे हैं। और टिहरी झील, उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो में अच्छी दिखेगी, क्योंकि लाइट की थोड़ा प्रॉब्लम है, अभी पूरी छाया आ रखी है, आसमान में बादल हैं। ये देखिएगा, लबालब भरी हुई है इस समय टिहरी झील, जिसका शीर्ष लेवल है वहाँ तक पानी भरा हुआ है, टॉप टू टॉप भरी हुई है। और ये देख सकते हैं कि आसमान में बादल छाए हुए हैं। ये आगे का जो क्षेत्र है ये सिराई वाला है और उससे आगे कोटी कॉलोनी और जहाँ पे डैम बना है, विश्व प्रसिद्ध टिहरी डैम, वो क्षेत्र है इसके आगे। सामने से प्रताप नगर का क्षेत्र है। ये dobra chanti pul नजर आ रहा है।
आशा करते हैं वीडियो आपको पसंद आएगी। यदि आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट करके अपने खूबसूरत विचारों को हम तक ज़रूर पहुंचाइएगा। यदि आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को फॉलो ज़रूर कीजिएगा और यदि आप हमें इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो भी फॉलो कीजिएगा और यदि यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। मिलते हैं आपसे एक अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।